गुड मॉर्निंग कक्षा पाँच। अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक निकालिए और उसमें निकालिए पेज नंबर चालीस। बच्चा, पेज नंबर चालीस, इसमें हमने कारक हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके क्या करेंगे, आज हम इसका अध्याय करेंगे, अभ्यास करेंगे। तो इसमें हम करेंगे मौखिक प्रश्न, लिखित प्रश्न और उचित विकल्प पर सही निशान लगाइए। तो सर्वप्रथम अपने मौखिक प्रश्न देख लेते हैं। ये देखिए, मौखिक प्रश्न, सबसे पहले आज की दिनांक डालेंगे, अध्याय सात, कारक और मौखिक प्रश्न। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का वाक्य के अन्य शब्दों से संबंध जोड़ने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो सिर्फ आपको क्या लिखना है, बाकी सब आपको प्रश्न से लिखना है, सिर्फ आपको लिखना है कारक, यानी कि संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का वाक्यों के अन्य शब्दों से संबंध जोड़ने वाले शब्द कारक कहलाते हैं। ख है, क्रिया का या काम करने वाला क्या कहलाता है? क्रिया या काम करने वाला कर्ता कारक कहलाता है, मतलब जो काम करता है। अब लिखित प्रश्न है, कारक किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो देखिए, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध अन्य शब्दों से जाना जाता है उसे कारक कहते हैं। इसके उदाहरण देखते हैं। इसके उदाहरण है जैसे रमेश पेंसिल से चित्र बना रहा है, सेब अलमारी में रखे हुए हैं। ठीक है, अब ख वाला है, कारक के कितने भेद हैं, प्रत्येक का नाम लिखिए। तो कारक के हैं बेटा आठ भेद, याद रखिएगा, हमने पहले भी पढ़ लिए हैं। और वो कौन कौन से हैं? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक, ये आठ हैं। अब गौ है करण कारक और अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह लिखिए तथा उदाहरण देखकर उनमें अंतर भी बताइए। बच्चे, ये मैंने आपको पहले भी बताया था और अभी मैं फिर से बता रही हूँ। दोनों का होता है से, दोनों का चिन्ह होता है से। उत्तर देखिए आप, करण कारक का चिन्ह है से, ठीक है, क्रिया के साधन को प्रकट करता है। इसमें क्या होता है, जो क्रिया होती है उसका जो साधन होता है उसको हम से का यूज़ करते हैं, से का प्रयोग करते हैं करण कारक में। अपादान कारक का चिन्ह भी से ही होता है, लेकिन ये होता है अलग करने का अर्थ, यानी कि कुछ भी, जैसे पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं तो पेड़ से पत्ते अलग हो गए। पहले अब अब मैं आपको उदाहरण देकर समझाती हूँ। जैसे श्री राम, जैसे श्री राम ने रावण को बाण से मारा, श्री राम ने रावण को बाण से मारा, तो यहाँ पे क्या है, जो ये से आया ये एक साधन है हमारे पास, क्या है, साधन। दूसरा है नदियाँ पहाड़ों से निकलती है, यानी कि नदियाँ क्या है, पहाड़ों से क्या हो गई है, अलग हो गई है। तो इसमें क्या है, पहले वाक्य में से क्या है, एक साधन है, जबकि दूसरे वाक्य में क्या है, से अलग होने का भाव है, यानी कि दोनों में अंतर है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आपका है उचित विकल्प पर सही का निशान लगाइए। सही का निशान लगाना है आपको। कारक को प्रकट करने के लिए जो चिन्ह प्रयोग किए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं परसर्ग। क्या कहते हैं? परसर्ग। ख है कर्ता कारक को विभक्ति चिन्ह है, तो कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह है ने। ग, हिंदी में कितने कारक हैं? तो हिंदी में कितने कारक हैं? आपने पढ़ लिया है अभी तक। हिंदी में कितने कारक हैं? हिंदी में है आठ कारक। घ, मदारी ने सांप को रिक्त स्थान है पकड़ा, इस वाक्य में उचित कारक क्या है? तो मदारी ने सांप को, तो यहाँ पे हमने लिखा को, ठीक है। इसमें आपका लास्ट में कर्म कारक का चिन्ह है, तो कर्म कारक का चिन्ह है को। तो इस प्रकार से आज हम इतना ही करेंगे, बाकी हम क्या करेंगे, बाकी का अध्याय हम आपका नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आज हम इतना ही करेंगे, ठीक है, ओके।